दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननेता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगाएं इसी गोमूत्र का और प्रयोग है मैंने बहुत लोगों को देखा है कि उनको इलर्जी होती है कई लोगों को कई कई चीज से इलर्जी होती है किसी को धूल से इलर्जी है किसी को परफ्यूम से इलर्जी है किसी को सेंट से इलर्जी है किसी को अगरबक्ती के धुएं से इलर्जी है किसी को धूपत्ती के धोय से अलर्जी है किसी को कांग्रेस घास से अलर्जी है किसी को किसी से अलर्जी है दुनिया में ये जितने अलर्जी वाले लोग है इनकी सबसे अच्छी दवा है गाल का मूत्र किसी भी अलर्जी के आप मरीज है आप गोमुत्र पी लिए चार महिने लगातार पी लिए उसके बाद आप इलर्जी ट्रेस्ट कराईए आपकी इलर्जी ठीक कर दे किसी भी तरह के लिए और ये गोमुत्र किनकी लिए काम आता है शरीर में तवचा के जितने रोग आते हैं इचियोसिस है, खुजली हो गए, सोराइसिस है, एक्जीमा हो गया, फोरे, फुनसी ये सब तरह के तवचा रोगों में सबसे अच्छी हों के दिये गोमुत्र कैसे करना? मालिश करना इसकी और मालिश करके थोड़ी देख के लिए सूरे प्रकाश में बैठना और उसके बाद इसना अंगर, बस इतना ही ज्यान रखना है कि जिनको गोमुत्र की शरीर पर मालिश करने की ज़दवा है माने जिनको तवचा का रोग है और गोमुत्र शरीर पर मालिश करना है उनको कभी भी साबुन नहीं वापरना चाहिए किसी भी तरह का साबुन मत लगए तो सारे रोग आपके बहुत जिल्मी ठीक होते हैं इसी गोमुत्र का और उप्योग आप कर सकते हैं बालों में अगर बाल बहुत जड़ते हैं गिरते हैं गोमुत्र मालिश कर ये बालों में एक गंदे के बाद बाल दो दीजे, एक ही हफ़ते में बाल तूटना बंदो जाए